दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Financial Ratios के बारे में, जिनसे आप मल्टीबैगर Stocks को आसानी से पिक कर सकते हैं। तो सबसे पहला रेशियो है करंट रेशियो। करंट रेशियो से हमें पता चलता है कंपनी आज कहां पर स्टैंड करती है। करंट रेशियो को निकालने के लिए हम कंपनी के करंट एसेट्स को कंपनी की करंट लाइबिलिटीज से डिवाइड करते हैं। जैसे कंपनी के पास 100 करोड़ के एसेट्स हैं और कंपनी के पास 50 करोड़ की लाइबिलिटीज़ हैं, तो करंट रेशियो आ जाएगा 2 का, यानी कंपनी के पास लाइबिलिटीज़ के मुकाबले 2 गुना ज़्यादा एसेट्स हैं। आपको ये रेशियो जितना ज़्यादा देखने को मिलेगा उतना हमारे लिए बढ़िया है। तो बात करते हैं पीई रेशियो के बारे में। पीई रेशियो का मतलब होता है price to earning ratio. PE ratio से हमें पता चलता है कौन सा शेयर सस्ता है या फिर कौन सा शेयर महंगा है। जैसे मान लीजिए कोई एबीसी कंपनी है जिसका प्राइस एक हज़ार रुपये है और उसकी अर्निंग सौ रुपये है। इसका मतलब है हम सौ रुपये कमाने के लिए कंपनी को एक हज़ार रुपये दे रहे हैं। एक और एग्जांपल से समझते हैं। जैसे कोई एक्सवीजी कंपनी है जिसका प्राइस दो हज़ार रुपये है और उसकी अर्निंग सौ रुपये है, यानी हम सौ रुपये कमाने के लिए कंपनी को दो हज़ार रुपये दे रहे हैं। एबीसी कंपनी का पीई रेशियो आपको दस का देखने को मिलेगा और एक्सवीजी कंपनी का पीई रेशियो आपको बीस का देखने को मिलेगा। पीई रेशियो आपको कई कंपनीज का दस, बीस, पचास या फिर सौ से भी ऊपर देखने को मिल सकता है। पीई रेशियो कंपनी की फ्यूचर अर्निंग के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे एक एबीसी कंपनी की पर ईयर अर्निंग पहले अस्सी रुपये थी, फिर नब्बे रुपये हुई, फिर सौ रुपये हुई। इसका मतलब कंपनी धीरे धीरे ग्रो कर रही है। और एक्सवीजी कंपनी की पर ईयर अर्निंग पहले बीस रुपये थी, फिर पचास रुपये हुई, फिर सौ रुपये हुई। इसका मतलब कंपनी तेजी से ग्रो कर रही है। और एक्सवीजी कंपनी का पीई रेशियो आपको हाई देखने को मिलेगा और एबीसी कंपनी का पीई रेशियो आपको लो देखने को मिलेगा। लेकिन अगर हम मार्केट के हिसाब से देखें तो बड़ी कंपनीज का पीई रेशियो आपको हमेशा हाई देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे आईटीसी का पीई सत्ताईस का है, इसका मतलब हम कंपनी से एक रुपये कमाने के लिए उसे सत्ताईस रुपये दे रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे ये पीई ज़्यादा है या फिर कम है। ये कंपनी के शेयर प्राइस के ऊपर डिपेंड करता है। अगर कंपनी के शेयर प्राइस ज़्यादा है तो उसका पीई भी ज़्यादा हो सकता है, और अगर कंपनी का शेयर प्राइस कम है तो उसका पीई कम होना चाहिए। लेकिन अगर आप बहुत सारे Stocks की एनालिसिस कर कर उनमें से कुछ Stocks को पिक करना चाहते हैं तो आपको ऐसे Stocks को पिक करना है जिनका पीई रेशियो पच्चीस से कम हो। तो बात करते हैं पीबी रेशियो के बारे में। पीबी रेशियो का मतलब होता है price to book value ratio. लेकिन पीबी रेशियो होता क्या है? Share price upon book value per share. Share price वो होता है जो इस वक्त मार्केट में शेयर का प्राइस चल रहा है, और बुक वैल्यू का मतलब होता है एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज। एसेट्स वो होते हैं जिनसे कंपनी के पास पैसा आता है, और लाइबिलिटीज वो होती हैं जिनको कंपनी ने पैसा देना होता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कोई एबीसी कंपनी है जिसके पास सौ रुपये के एसेट्स हैं और उसके पास पचास रुपये की लाइबिलिटीज़ हैं, तो एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज़ बचे पचास। अब जो पचास रुपये बचे हैं वो उनके हैं जिन्होंने कंपनी के शेयर को बाय किया हुआ है, यानी जो शेयर होल्डर हैं। बुक वैल्यू का मतलब ये भी होता है अगर कल को कंपनी बंद हो जाती है तो हमें क्या मिलेगा। इस केस में हमें पचास रुपये मिलेंगे। ये थी टोटल बुक वैल्यू, लेकिन हमें चाहिए बुक वैल्यू पर शेयर। इसे निकालना बिल्कुल सिंपल है। बुक वैल्यू जो पचास रुपये थी इसे टोटल शेयर से डिवाइड कर दीजिए। जैसे इस केस में हमारे पास टोटल शेयर दस हैं और बुक वैल्यू पर शेयर पचास है, तो आपको पचास को दस से डिवाइड कर देना है, तो हमारी बुक वैल्यू पर शेयर आ गई पाँच। लेकिन अब हम प्राइस टू बुक वैल्यू कैसे निकालें, यानी पीबी कैसे निकालें। अगर मार्केट में शेयर का प्राइस बीस रुपये था तो हमें ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा।
शेयर प्राइस बीस रुपये divide by book value per share जो थी पाँच। अगर हम इसे डिवाइड करेंगे तो हमारा पीबी आ जाएगा चार का। लेकिन अगर आप बहुत सारे Stocks की एनालिसिस कर कर उनमें से कुछ Stocks को पिक करना चाहते हैं तो आपको ऐसे Stocks को पिक करना है जिनका पीबी रेशो दो से कम हो। जैसे ओएनजीसी का पीबी रेशो दो से कम है और इस कंपनी की बुक वैल्यू दो सौ तेईस रुपये है, यानी ये कंपनी आज बंद भी हो जाती है तो भी मुझे पर शेयर दो सौ तेईस रुपये मिलेंगे। तो हमारा अगला फाइनेंशियल रेशो है डेब्ट to equity ratio. डेब्ट to equity ratio से हमें पता चलता है कंपनी के ऊपर कितना कर्जा है। मार्केट के अंदर आपने ऐसी बहुत सारी कंपनीज को देखा होगा जिनका प्राइस बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है, या ऐसी कंपनीज को देखा होगा जो बहुत ज़्यादा डिविडेंड दे रही हैं। ऐसा कंपनी लोन लेकर भी कर सकती है। लोन दो तरीके के होते हैं, शॉर्ट टर्म लोन और long term loan. Short term loan company को बारह महीने के अंदर वापस देना होता है और लॉन्ग टर्म लोन कंपनी धीरे धीरे देती रहती है। लेकिन हमें किस तरीके से पता चलेगा कि कौन सी कंपनी ने लोन लिया हुआ है? मान लीजिए कोई एबीसी कंपनी है जो चार से पाँच परसेंट का डिविडेंड दे रही है। डिविडेंड को देखकर बहुत सारे लोग स्टॉक को बाय कर रहे हैं, जिससे स्टॉक का प्राइस बहुत तेजी से ऊपर जा रहा है। लेकिन जब कंपनी लोन वापस देगी तो स्टॉक का प्राइस तेजी से नीचे गिरेगा। ऐसे में ज़्यादातर कंपनीज अपने एसेट्स को ही बेच देती हैं, जिसके बाद कंपनी ग्रो नहीं कर पाती। दोस्तों, किसी भी कंपनी के ऊपर कर्जा देखने के लिए आपको इस फॉर्मूले को यूज़ करना है, टोटल डेब्ट डिवाइड बाय टोटल इक्विटी। जैसे कोई एबीसी कंपनी है जिसके ऊपर पंद्रह लाख का डेप्ट है और दस लाख की इक्विटी है, जब हम इसे डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा वन पॉइंट फाइव। अब जो कंपनी के ऊपर वन पॉइंट फाइव डेप्ट है ये ज़्यादा है या फिर कम है? अगर आपको कंपनी के ऊपर कोई भी कर्जा नहीं देखने को मिलता तो वो सबसे बड़ी है। लेकिन अगर आप बहुत सारे Stocks की एनालिसिस कर कर उनमें से कुछ Stocks को पिक करना चाहते हैं तो आपको ऐसे Stocks को पिक करना है जिनका डेप्ट टू इक्विटी रेशो एक से कम हो। तो बात करते हैं आरओई रेशो के बारे में। आरओई रेशो का मतलब होता है return on equity ratio. ROE से हमें पता चलता है कंपनी कितने परसेंट की रिटर्न दे रही है। आरओई का फार्मूला होता है net profit divide by share holders equity. Net profit जिसे हम नेट इनकम भी बोलते हैं, ये कंपनी की इनकम स्टेटमेंट से आता है और जो शेयर होल्डर्स इक्विटी है वो कंपनी की बैलेंस शीट से आता है। जैसे किसी एबीसी कंपनी की नेट इनकम 59.5 बिलियन डॉलर थी और शेयर होल्डर्स इक्विटी साल की शुरुआत में एक सौ चौंतीस बिलियन डॉलर थी और साल के एंड में एक सौ सात बिलियन डॉलर थी। अगर हम इसके आरओई को कैलकुलेट करेंगे तो हमें इसका आरओई 49.4% का देखने को मिलेगा। अब हमें यहाँ पर जो 49.4% का आरओई देखने को मिल रहा है ये ज़्यादा है या फिर कम है? अगर हम इंडियन मार्केट के हिसाब से देखें तो हमें इंडियन मार्केट में 20 से 25% की रिटर्न देखने को मिलती है, उसके हिसाब से ये आरओई बहुत ज़्यादा है। अगर आप बहुत सारे Stocks की एनालिसिस कर कर उनमें से कुछ Stocks को पिक करना चाहते हैं तो आपको ऐसे Stocks को पिक करना है जिनका आरओई बीस परसेंट के आसपास हो। और अगर आप शेयर मार्केट के बारे में पूरी डिटेल में सीखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल Robin Kamboj को सब्सक्राइब कर सकते हैं।